जय लक्ष्मी माता। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे धनतेरस 2020। धनतेरस 2020 को लेकर असमंजस की स्थिति पैदा हो गई है। लोगों के बीच में कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है कि धनतेरस 2020 का कब होगा और नरक चतुर्दशी 2020 का क्या कब होगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि पर धनतेरस के साथ पाँच दिवसीय दीपोत्सव यानी दिवाली के पर्व का आरंभ हो जाता है और भाई दूज तक चलता है। धनतेरस पर धन्वंतरी भगवान की पूजा का प्रावधान है, तो वहीं इस दिन कुछ लोग शिव प्रदोष व्रत भी करते हैं। धनतेरस के अगले दिन चतुर्दशी तिथि होती है, जिसे नरक चतुर्दशी, रूप चौदस और छोटी दिवाली के नाम से जाना जाता है। इस दिन भी मासिक शिवरात्रि का व्रत करके लोग नरक चतुर्दशी का पूजन करते हैं, लेकिन इस बार यह त्यौहार पाँच दिन की बजाय चार दिन का पड़ रहा है। तिथियों का हेर फेर के कारण लोग उलझन में हैं कि किस दिन क्या किया जाए। अगर आप भी इसी असमंजस की स्थिति में हैं तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों का असमंजस दूर करेंगे। धनतेरस का पूजन कब करें, नरक चतुर्दशी कब मनाएं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, ग्रह नक्षत्रों की गणना के अनुसार इस वर्ष कार्तिक मास की कृष्ण त्रयोदशी तिथि 12 नवंबर दिन गुरुवार को रात साढ़े नौ बजे आरंभ हो जाएगी, जो 13 नवंबर दिन शुक्रवार को शाम पाँच बज के उनसठ मिनट तक रहेगी। त्रयोदशी तिथि की उदया तिथि और प्रदोष काल में होने की वजह से 13 नवंबर दिन शुक्रवार को धनतेरस का पर्व मनाना शुभ रहेगा। जो लोग प्रदोष व्रत करेंगे उनके लिए भी धनतेरस का दिन शुभ रहेगा। 13 नवंबर की संध्या समय पर पाँच बज के उनसठ मिनट से चतुर्थी तिथि लगेगी, जो 14 नवंबर को दोपहर के समय दो बज के अट्ठारह मिनट तक रहेगी। चतुर्दशी तिथि को सूर्योदय से पूर्व स्नान करने की परंपरा है। शास्त्रों के अनुसार जिस दिन चतुर्दशी तिथि लगी हो उसी दिन रूप चतुर्दशी का स्नान करना चाहिए। मान्यता है कि इससे रूप सौंदर्य की प्राप्ति होती है और मृत्यु के पश्चात मनुष्य को यमलोक के दर्शन नहीं होते हैं, इसलिए चतुर्दशी तिथि का स्नान 13 नवंबर को ही किया जाएगा। जो लोग नरक चतुर्दशी का व्रत करते हैं और मासिक शिवरात्रि का व्रत करते हैं उन्हें भी इस बार धनतेरस के दिन यानी 13 नवंबर को ही व्रत करना चाहिए। 13 नवंबर को चतुर्दशी का व्रत करने के पीछे कारण है कि जिस दिन मध्यरात्रि के समय चतुर्दशी आरंभ होती है उसी दिन व्रत करने का प्रावधान होता है। चतुर्दशी तिथि को ही मासिक शिवरात्रि का व्रत किया जाता है। 14 नवंबर के दिन मध्यरात्रि के समय अमावस्या तिथि होगी, इस कारण 14 नवंबर को चतुर्दशी का व्रत करने पर वह दिवाली व्रत के रूप में मान्य होगा। 14 नवंबर की रात्रि में लक्ष्मी पूजन किया जाएगा। चलिए अब जानते हैं धनतेरस के दिन खरीदारी का शुभ मुहूर्त क्या होगा, क्योंकि इस दिन धातु की वस्तुओं की खरीदारी सुख संपन्नता का कारण माना जाता है। तो धनतेरस के शुभ मुहूर्त में ही आपको खरीदारी करनी है। धनतेरस के शुभ मुहूर्त मैं स्क्रीन पे दे रही हूँ कि खरीदारी का शुभ मुहूर्त क्या होगा, आप उसे देख लेंगे। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।